हाई नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रिशाब पारिक है और आप देख रहे हैं टेक्नो व्लोग है आज मेरे पास एक प्रोड़क्ट है LG के Earbuds जी हां सई सुना और LG के जो ये Earbuds है ये प्रीमियम केटेगरी के Earbuds है जिनकी प्राइसिंग भी काफी प्रीमियम है डिरेक्ट कॉंपीट करते हैं Apple AirPods से ये जो प्रोड़क्ट है इसका नाम है LG Tone Free FN7 इसके दो मोडल आते है FN6 और FN7 हम रिव्यू करने वाले हैं FN7 का इसका इस्तिमाल मैं पिछले 3-4 दिनों से कर रहा हूँ मैंने इसको पहन के ट्रेवल भी किया है तो वो भी एक प्लस पोइंट है मेरा जो experience है वो काफी मैं ओनेस्ट हो के आपके साथ शेर करने वाला हूँ कोरोना के बाद में कुछ creative हमें देखने को मिला है earbuds में और वो क्या इसमें UV lights हैं जो कि आपके earbuds को clean कर देंगे 99.9% germs या bacteria को मार देंगी UV rays जब आप इसकी case को charge में लगाओगे तब वो UV rays 10 minute के लिए काम करेंगे और जैसे आप इसे open करोंगे तो obviously वो बंद हो जाएंगे तो और यह इंडिया के first ऐसे product हैं जिनमें UV rays से जो germs और bacteria हैं उनको मारा जाता है सबसे पहले हम बात करेंगे इनकी build quality और design के मामने में तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह काफी small है और इसको आसानी से कहीं भी मैं जेब में डाल सकता हूं ऊपर वाली जेब में डाल सकता हूं आसानी से कहीं भी fit हो सकता है काफी portable है तो इसकी जो design है और इसकी जो size है वो satisfactory है आम तोर पर जो earbuds market में available है TWS truly wireless earbuds वो काफी bulky होते हैं उनकी जो plastic है वो काफी cheap use के जाती है ऐसे दो colors में available है तो हमारे पास white है और white जो color है मुझे लग रहा था कि इस पर काफी scratch पढ़ हुआ लेकिन फिलाल बात करते हैं इसकी plastic और इसकी जो build quality है उसके बारे में तो इसे बनाने में जो material use क्या गया है वो कहीं से भी cheap नजर नहीं आता है नहीं मैं airpods के बाद अगर किसी product से satisfaction मुझे मिला है तो वो यह है even कि यह airport से भी मुझे थोड़े से better लगे इनकी जो shape है वो मुझे personally बहुत पसंद आई जो round shape यहां दी गई है scratches मुझे देखने को नहीं मिले और मुझे उमीद थी कि white वाले पर मुझे scratches देखने को मिलेंगे वहीं अगर हम earbuds की shape के बारे में बात करें तो यह भी काफी छोटे हैं और यह भी काफी premium लगते हैं इनको बनाने के आपको देखने को मिलेंगे एक लगा हुआ आता है दो extra tips भी इसके साथ आते हैं इयरबड है उसमें तीन माइक दिये गए हैं पर एयरबड में और इसका मतलब 6 माइक्स आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे active noise cancellation का जो feature है उसके लिए काफी better है यह वहीं इस पर touch sensor भी यह वह हैं जिनसे आप गाने बदल सकते हो play pose कर सकते हो volume up down कर सकते हो Siri या फिर जो google assistant है उनको जगा सकते हो यह button यहाँ पर लग रहा है लेकिन यह button है नहीं यह click नहीं होता यह touch sensor है जो कि अच्छा काम करता है जैसे इस box को आप open करेंगे तो इसमें blue light on होती है अब आप सु मुझे यह देखने को नहीं मिली तो design और build quality के मामले में यह काफी solid है और अपनी जो pricing उसकी वसूली इसमें आपको देखने को मिलती है अब बात करते हैं किसी भी sound product की सबसे important चीज के बारे में जो क्यों होता है obviously उसकी sound quality और वो है इनकी जो sound quality है वो काफी काफी excellent है इसमें तीन मोड आपको देखने को मिलते हैं ambient, off और noise cancellation वाला feature और तीनों ही अपनी अपनी जगे काफी decent और प्यारी sound produce करते हैं यहां पर sound quality को better बनाने के लिए meridian जो के एक British company है और audio products बनाती है काफी premium products और महेंगे products उनके market में होते हैं तो उसके साथ collaboration करके यह जो product है यह LG ने बन जैसे इसके sound quality आपको काफी better देखने को मिलती है चाहे वो mids हो, चाहे वो high हो, चाहे वो lows हो, lows मुझे इतने impressive खेर नहीं लगे लेकिन obvious सी बात है कि low sound मतलब एक दो volume पे कोई गाने नहीं सुनता क्योंकि मुझे से इतना फरक ने बढ़ा क्योंकि mids और highs काफी premium है और 3-4 options आपको देखने को मिलते हैं, जो bass वाला mode है, वो हमेशा on करके रखेगा क्योंकि वो best है, काफी punchy bass देखने को मिलती है और जो acoustic गाने हैं, वो बाई साब, एक-एक string सुन सकता था, मैं इतनी clear sound इसकी मुझे देखने को मिली, sound quality है, वो सच में आपको उतने पैसों की वसूली देता है, sound quality के बाद में बारी आती है, एक और important चीज जो कि यह है battery life, तो यहाँ पर type C port दिया हुआ है, female type C port, और यह एक घंटे में पूरे यानि earbuds और जो case है, दोनों को charge कर देता है, fast charging को भी support करता है, wireless charging को भी support करता है, इसकी battery life है, वो 21 घंटे की है, 7 घंटे earbuds की, 14 घंट को off करके, अगर आप active noise cancellation के साथ इसको सुनेंगे, तो 5 घंटे इसकी battery life है, जो कि काफी decent है, market में जो competition है, उसके साब से बहुत सही है, sound quality जादा इसकी अच्छी है, battery life decent है, और अगर हम बात करें Android pairing की, तो यहाँ पर Apple AirPods Android के साथ उतना अच्छा काम नहीं करते, क्योंकि मैंने जो use के, वो बदकिसमती से Android के साथ, OnePlus के साथ यूज किये, लेकिन अगर आप इन्हें Android के साथ यूज करोगे, तो जो connectivity है, वो काफी smooth है, इनका खुद का, LG का खुद का एक app है, LG tone free, वो आपको download करना होगा, और उससे आप कई चीज़ें control कर सकते हैं, left और right earbuds में touch sensor है, वो change कर सकते हैं, completely अपने हिसाब से उसे customize कर सकते हैं, इसमें sound के भी आपको काफी options, वही active noise cancellation, off और ambient mode को आप वही से control कर सकते हैं, इसका पूरा control उस app में आपको देखने को मिलता है, IPX 7 rating मिली हुए है, तो ये waterproof है, splash proof है, rain proof, sweat proof है, तो आप जिम में जब आप इसको पहन कर जाए थेंगे, thank God, दूसरी मैं fitting की बात करूँगा, मेरा जो experience था, इसकी fitting के साथ, वो QV tip आई थी, वो मेरे कानों को fit नहीं कर रही थी, और मुझे शुरू के दो दिन निकाल दिये मैंने, कि इसकी जो fit है, वो अच्छी नहीं है, और मैं complain करने वाला था इस वीडियो में, कि भा बाद है मैंने दिखा कि दो extra tip भी available आपको यहां होती है, तो वो tip आपको अपने कानों के हिसाब से use करनी होंगी, मैंने जो अपने कानों के हिसाब वाली tip इसमें डाली और वो perfect है, उसके बाद मैं मैंने इसे पहन के running भी करी, जिम भी गया, उसके बाद मुझे कोई issue नहीं और मैं सोच रहाता कि अगर मैं वो use नहीं करता तो मैं इस वीडियो को खाम खाम complaint भरी बना देता, तो fit भी काफी अच्छा है, इसका आप इसको पहन कर run भी कर सकते हैं, tone free FN7 की active noise cancellation के बारो में बात करी जाए, active noise cancellation वाला feature जब आप own करते हो, तो आसपास का जो माहोल है, ज तो वो काफी decent से थी, ऐसा नहीं है कि सारी आवास block हो रही थी, थोड़ी थोड़ी आवास still visible थी, बट काफी decent active noise cancellation थी इसकी, बहुत जादा भी अच्छी नहीं थी, तो बहुत जादा बूरी भी नहीं थी, बीच में या फिर हम कहें decent इसकी वो थी, ambient mode की हम बात करें, तो आ कई बार आपको कोई बीच में talk देता है, या कोई आपसे बात करने लग जाता है, तो आपको यह हटाने पड़ते हैं, और सुनना पड़ते हैं, तो वहाँ पर क्या है कि आप ambient mode को on रखेंगे, तो उस problem का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा, और ambient mode भी वैसा ही है, कि ना जादा अच्छा दा ना जादा बुरा, एकदम decent सी quality आपको यहां देखने को मिलेगी, एक और बात और एड़ करना चाहूँगा कि यह दोनों ही चीज अपडेट के साथ fix हो सकती हैं, तो जो चीजे हैं वो इंप्रूव होने के chances आपको देखने को मिलते हैं, तो अब आजा का यह जो FN7 product है, one of a kind है, इसका competition ही नहीं है, कहने का मतलब यह, और वो क्यों? इसमें एक ऐसा feature है, जो एरपोर्ट में available ही नहीं है, जो UV Nano वाला feature है, जो UV rays से bacteria को मार देता है, वो इस इकलोते product में है, तो मुझे नहीं पता compare करना ठीक होगा या घलत होगा, लेकिन वो ची जो लोग aware है, यह उनके लिए है, British Meridian sound quality आपको देखने को मिलती है, तो sound quality है, वो obvious सी बात है, stand out करती है, चाए वो mids हो, चाए वो highs हो, bass काफी punch है, clear sound है, काफी loud sound है, हीडबाड वाले इलाके में भी काफी अच्छा perform करता है, जबकि मेरे Sony के headphones है, वो इतना अच्छा perform नही करते हैं, जब मैं traveling करता हूँ, उनमें शायद active noise cancellation नहीं है, लेकिन still उनकी जो price है, वो काफी high है, but this product, इसने मुझे काफी impressed किया है, 20,000 रुपे आप इसके लिए ज़रूर पे करते हो, लेकिन वैसाई 20,000 रुपे वाला experience भी आपको देखने को मिलता है, competition ही available नहीं है, Android के स जिनता नहीं है, तो ये product कमाल का है, इसे लेकि आप जरूर खुश होंगे, और आने वाले time में हम इसके साथ काफी test करने वाले हैं, तो detail में इसकी और वीडियो से आपको देखने को मिलेंगी, इसकी जो Airports Pro के साथ comparison है, वो मैं आपको promise करता हूँ, जल्दी इस channel पर आपको जो जो देखने को में लेगी